आपकी ओर से कहा गया मीडिया और सोशल मीडिया, ये बात तो बिल्कुल सच है। वो वीडियो तेजी से वायरल हुआ जिसके बाद जाकर सरकार के ऊपर दबाव बनता है। और एक सांसद को, आप इतने बड़े नेता हैं, आपको अगर ये कहना पड़े कि आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है और यूपी की जो पुलिस है, खासकर की नोएडा की, वो अगर आपकी बातों को नहीं सुन रही है, पंद्रह गुंडे कैसे जाकर एक सोसाइटी के भीतर गुंडागर्दी कर सकते हैं? क्या आपकी बात, एक सांसद की बात, बीजेपी के एक बड़े नेता की बात यहीं की पुलिस नहीं सुन रही? Mahesh Sharma ji.
देखिए, परसों घटना हुई, परसों की घटना के बाद ये कहीं चूक रही और इसी चूक को हम संज्ञान में लाए अधिकारियों की में और मुख्यमंत्री जी की में, और 12 घंटे के अंदर इतनी सख्त कार्रवाई हुई, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि कार्रवाई करने की जो गति थी वो इतनी अच्छी थी और इतनी त्वरित थी। और मैंने तो फिर मैं कहना चाहूँगा कि एक मीडिया का लोग जो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, वो आंख और नाक का काम, कान का काम करता है, और डेफिनेटली उससे कार्रवाई की गति बढ़ती है और बढ़ी भी है। उसका परिणाम भी दिख रहा है कि आप जिस त्वरित गति से लगातार इस खबर को लगातार दिखाए जा रहे हैं, इसमें यह भी एक कारण है इस त्वरित कार्रवाई का, मैं स्वीकार करता हूं।
बीजेपी का चूंकि ये स्थानीय नेता है, इसी वजह से मामला इतना ज्यादा बढ़ गया। हालांकि गाली गलौज की जिस तरह की उसकी तस्वीरें सामने आई, वो अपने आप में कम से कम इस शख्स को लेकर बहुत सारे सवालों को जन्म देती है। और इसी को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा ने आप लोगों पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने लिखा है, क्या इतने सालों से भाजपा सरकार को नहीं पता था कि नोएडा के बीजेपी नेता का निर्माण अवैध है? बुलडोजर कार्रवाई दिखावटी है। इन सवालों के जवाबों से बचने की कोशिश कर रही है भारतीय जनता पार्टी की सरकार।
देखिए, मेरा ये कहना कि वह हमारी पार्टी का सदस्य नहीं है, मेरे जिला अध्यक्ष का ये कहना कि वह नोएडा में मैं पिछले उनतालीस वर्षों से रह रहा हूं, पंद्रह वर्ष से राजनीतिक व्यवस्थाओं का हिस्सा हूं। मैंने कभी उसे किसी भी प्लेटफॉर्म पर किसी भी कार्यक्रम में राजनीति का हिस्सा नहीं बनते हुए देखा। और हमारे किसान मोर्चे के अध्यक्ष ने भी कहा है कि वह कभी भी आ, किसान मोर्चा का सदस्य नहीं रहा। तो मैं समझता हूं अब आप अपनी वोकैबुलरी को चेंज कर ले, बीजेपी नेता इसे ना कहें, एक दोषी कहें, और उस दोषी के खिलाफ कितनी सख्त कार्रवाई हो रही है।
जी।
और आखिर मैं आपके सवाल मान लेता हूं, अगर वो बीजेपी का नेता होता भी तो भी बाबा का बुलडोजर उसी तरह से काम करता और उसे उसी तरह से सजा मिलती, इसमें कोई दो राय नहीं।
हमारे पास बहुत सारे ऐसे कागजात हैं जो इस बारे में प्रमाण देते हैं कि वो भारतीय जनता का पार्टी का नेता कैसे है। अगर वो इसको टीवी स्क्रीन पर हम दिखा पाए, किसान मोर्चा का सदस्य है, बाकायदा दूसरे नंबर पर उसके नाम का जिक्र है। आपको बता दें, युवा किसान समिति की राष्ट्रीय सूची में उसका नाम सामने आया है। और यहां पर मेरे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट भी हैं जो इस वक्त मेरे मोबाइल में है, अगर हम दिखा पाए। कई जगहों पर बीजेपी के बड़े बड़े नेताओं के साथ उसकी फोटो है। बीजेपी दफ्तर में एक अहम मीटिंग होती है, वहां पर वो बैठा हुआ है। तो आप इस बात को कैसे खारिज कर सकते हैं कि वो आपका नेता नहीं है?
देखिए, आज के इस डिजिटल युग में हर व्यक्ति एक फोटोग्राफर है और ऐसे जो शातिर माइंड के लोग हैं वो फोटो खिंचवाना जानते हैं, मंचों पर पहुंचना जानते हैं, किस तरह से मैनेज किया जाता है। एक फूल का बुके लेकर मैं आज आपको शुभकामनाएं देने चला आऊंगा, उसकी फोटो खिंच जाएगी। तो ये इस तरह के लोग इस तरह की चीज़ों को मैनेज करते हैं। लेकिन जब हमारी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने ये कह दिया है कि वह हमारा पार्टी का सदस्य नहीं है, तो इसे आपको स्वीकार कर लेना चाहिए। फोटो की बात रही, फोटो खींचना आज के इस राजनीतिक सामाजिक जीवन में किसी के साथ भी फोटो खींचना और खिंचवाना, ये मैं समझता हूँ एक हमारी व्यवस्थाओं का हिस्सा है और इसमें त्रुटियां होती हैं कभी-कभी।
ठीक है, चलते चलते आखिरी सवाल, कब तक उम्मीद की जाए कि यह शख्स पुलिस की गिरफ्त में होगा?
आपके चैनल से ही हम जल्दी देखने का इंतजार कर रहे हैं कि ये सूचना हम सब लोगों को मिले कि वो गिरफ्तार हो गया है।